हेलो फ्रेंग्स, विल्कम बैक टू पिरू दढ़ाबा पिरू दढ़ाबा आपके ने लेकर आया है माइन ब्लोइंग किचन टिप्स और ट्रिक्स याने की किचन हैक्स जिससे आपकी किचन लाइफ बहुत ज़्यादा असान हो जाएगी आज की जो हमारी टिप है वो वेज़िटेबल्स को लेकर है फ्रेंग्स, देखिए हमारी जो वेज़िटेबल है अगर हम जादा दिन तक स्टोर करें तो हमारी वेज़िटेबल्स जो है ये देखिए इस तरह से मुर्जा जाती है और इसकी डंडी देखे किस तरह से काली बढ़ गई है इसी तरह से यह देखिए मेरी जो हरी मेट चै यह भी बिलकूर मुर्जा गई है तो हम ऐसा क्या करें कि यह दुबारा से फ्रेश हो जाए तो हमें करना क्या है एक बॉल में हमें लेना है पानी और उसके अंदर हमें यह वेजटेबस जो है वो डाल देनी है और फ्रेंट्स यह हमने जब हम सबजी बनाने लगे उससे एक घंटा पहले करना है इसके बाद मैंने यहापर लिया है हाफ लेमन हाफ लेमन जू है मैं इसमें डाल दूँगी लेमन जूस और फ्रेंट्स इसे एक घंटे तक इसी तरह से रख दूँगी और अब हम आपको एक घंटे बाद मिलते हैं अब हमारी वेजेटेबल्स को मैंने आपर जो भी गोया वा था एक घंटा हो चुका है तो फ्रेंट्स इस तरह से हमारी जो वेजेटेबल्स है वो बिलकुल फ्रेश हो जाएंगी कैसी लगी आपको हमारी टेप अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूलें और कमेंट सेक्षिन में जाके मुझे बताएं आपको मेरी आज की टेप कैसी लगी